नगर पालिका निगम भिलाई चरोदा क्षेत्र में अवस्थित शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भिलाई तीन एवं शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र चरोदा सहित निगम में संचालित लोक सेवा केंद्र में आयुष्मान भारत योजना अंतर्गत पंजीयन सुविधा उपलब्ध रहेगी। साथ ही शहर के प्रत्येक चॉइस सेंटर एवं कॉमन सर्विस सेंटर में भी आयुष्मान कार्ड का पंजीयन कराया जा सकेगा। नगर पालिका निगम भिलाई चरोदा क्षेत्र में अव्यवस्थित शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भिलाई तीन एवं शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र चरोदा सहित निगम में संचालित लोक सेवा केंद्र में आयुष्मान भारत योजना अंतर्गत पंजीयन सुविधा उपलब्ध रहेगी। साथ ही शहर में प्रत्येक चॉइस सेंटर एवं कॉमन सर्विस सेंटर में आयुष्मान कार्ड का पंजीयन कराया जा सकेगा। निगम महापौर ने जानकारी देते हुए बताया कि इस योजना में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को पाँच लाख रुपए तक की बाह्य चिकित्सा सुविधा प्राप्त होगी। एपीएल कार्डधारी परिवारों को पचास हजार रुपए तक ये सुविधा दी जाएगी। आयुष्मान भारत योजना में पंजीयन कराते समय जाने से पहले अपना राशन कार्ड एवं आधार कार्ड ले जाना ना भूलें।
देखिए, छत्तीसगढ़ की सरकार लगातार लोगों के जनहितैषी फैसला कर रहे हैं, जिसके तहत जो गरीब लोग हैं, जो अपने इलाज से वंचित रह जाते हैं या मध्यम वर्गीय परिवार है या एपीएल श्रेणी के निवासी हैं, उनके लिए सरकार ने योजना बनाई है डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य योजना के तहत उसका आयुष्मान कार्ड जो बनाया जा रहा है। आयुष्मान कार्ड का लगातार हम लोग शिविर भी लगा रहे हैं ताकि गरीब और एपीएल के जो परिवार वाले हैं वो इस लाभ से वंचित न रहें। वार्डों में हम लोगों ने भी शिविर लगाया। इसके अलावा भी चॉइस सेंटर में लगातार उनका पंजीयन किया जा रहा है। भिलाई तीन स्वास्थ्य विभाग में भी उनका पंजीयन किया जाता है। तो मैं हितग्राहियों से अपील भी करना चाहूँगा कि यदि आपका आयुष्मान कार्ड नहीं बना होगा तो हमारे नगर निगम के कार्यालय में, कार्यालयीन समय में आकर आप चॉइस सेंटर के माध्यम से भी अपना आयुष्मान कार्ड बनवा सकते हैं। इसके अलावा भिलाई तीन के जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है वहाँ पर भी आयुष्मान कार्ड बनाया जाता है। आयुष्मान कार्ड के लिए आपको अपने गरीबी रेखा का राशन कार्ड और अपना आधार कार्ड लाना आवश्यक है ताकि आपको तत्काल आयुष्मान कार्ड बनाकर दिया जा सके और आपको किसी भी प्रकार के होने वाले तकलीफ से आपको बचाया जा सके। ये शासन की मंशा है जिनका हम लोग लगातार प्रचार और प्रसार कर रहे हैं। लोगों से अपील है कि आप भी आएँ और बढ़ चढ़कर अपने वार्ड के लोगों को भी बताएँ, अपने पड़ोसियों को भी बताएँ और अपना इलाज जरूरत पड़ने पर जरूर कराएँ।
वहीं महापौर निर्मल कोसरे, सभापति कृष्णा चंद्राकर ने सभी पात्र हितग्राहियों को आयुष्मान कार्ड पंजीयन में शामिल होने की अपील की है। ग्रैंड ACN न्यूज के लिए शैलेंद्र खरे की रिपोर्ट।